हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ फ्लेमिंगो का चैप्टर नंबर फाइव Indigo, जिसे लिखा है लॉइस फिशर ने। मैं आपको इस चैप्टर की डिटेल summary समझाने वाली हूँ, बट ये कोई स्टोरी नहीं है, ये एक्चुअली एक रियल इंसिडेंट है। महात्मा गांधी ने जो चंपारण मूवमेंट किया था ना, वही चंपारण मूवमेंट हमें इस चैप्टर में दिया हुआ है। एक्चुअली एक पूरी बुक है महात्मा गांधी के बारे में और उसी में से कुछ हिस्से निकाल कर हमें इस चैप्टर में दे दिए गए हैं। So let's begin. This incident was started when peasants were producing indigo on 15% of the land area and according to an old agreement they had to give it as a rent to the landlords. It was about 1917 the Germans started developing synthetic indigo and because of this Britishers thought they don't need natural indigo. They decided to free Indian peasants but they demanded compensation from them. Most of the illiterate agreed to it except a few. तो ये घटना कब की है? जब हमारे भारत को ब्रिटिशर्स ने अपने कब्जे में कर लिया था तब की ये घटना है। तो वो लोग क्या करते थे पता है, हमारे जो इंडिया के फार्मर्स थे उनसे ये लोग ज़बरदस्ती Indigo उगवाते थे। Indigo का मतलब होता है नील। ये लोग क्या करते थे, अपना ज़मीन दे देते थे उनको और फिर ज़मीन के पंद्रह परसेंट हिस्से पर उन गरीब फार्मर्स को Indigo उगाना होता था, यानी कि नील की खेती करनी होती थी। और फिर जितना भी नील वो लोग उगाते थे ना, सब के सब ब्रिटिशर्स उनसे छीन लेते थे और कहते हैं कि ये तो रेंट है और ये हमें दे दो। मतलब कि पूरी तरह से ये जो हमारे इंडियन पीसेंट्स हैं, यानी कि फार्मर्स हैं, पूरी तरह से एक्सप्लॉइट हो रहे हैं, इन्हें बर्बाद कर रहे थे वो ब्रिटिशर्स लोग। लेकिन तभी क्या हुआ, 1917 में ये जो जर्मन्स हैं इन्होंने सिंथेटिक Indigo बनाना शुरू कर दिया, यानी कि मशीन की मदद से ये लोग Indigo बनाने लगे। और अब ब्रिटिशर्स ने ये सोचा कि यार अब हम ये नेचुरल Indigo उगवा के यूज़ करें, ये तो बहुत महंगा पड़ेगा, इससे अच्छा क्यों ना हम सिंथेटिक Indigo ही इस्तेमाल करें। तो इन्होंने सोचा इन गरीब किसानों को चलो फ्री कर दिया जाए, मुक्त कर दिया जाए। लेकिन बदले में इन्होंने क्या कहा पता है किसानों को, इन्होंने कहा कि हमें कंपेंसेशन दो, हमें मुआवजा दो, तभी हम तुम्हें छोड़ेंगे, नहीं तो हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। अब बहुत सारे जो गरीब और इलिटरेट, मतलब कि पढ़े लिखे नहीं थे बहुत सारे किसान, तो वो सब मान गए, लेकिन जो थोड़े समझदार थे वो नहीं माने।
अब भैया क्यों दे वो लोग मुआवजा, मतलब अपने को फ्री करवाने के लिए भी वो लोग को पैसे देने पड़ रहे हैं। देखो इतना जुल्म करते थे वो ब्रिटिशर्स हमारे किसानों के ऊपर। देखते हैं आगे क्या होता है। During those days, Gandhiji was in Lucknow in meeting. Suddenly, one man whose name was Rajkumar Shukla came and requested him to help all peasants. He was one of them. Seeing the determination of Shukla, Gandhiji decided to help. Then two of them went to Patna of Bihar. Then they visited to the house of Rajendra Prasad, who was a lawyer. He visited Muzaffarpur to investigate more. He stayed there with professor and then Gandhiji and several lawyers started their protest. तो जब ये सब Indigo का मैटर चल रहा था, उन्हीं दिनों में गांधी जी लखनऊ में थे और वो वहाँ पर एक मीटिंग में गए हुए थे। तो तुरंत एक आदमी जिसका नाम था राजकुमार शुक्ला और वो भी एक पीजेंट था, तो उसने क्या सोचा कि चलो गांधी जी आए हैं तो क्यों ना मैं इन्हें फोर्स करूँ कि हमारी हेल्प कीजिए, फोर्स करूँ, रिक्वेस्ट करूँ, क्योंकि बेचारे वो लोग बहुत प्रॉब्लम में थे। तो इसने सोचा कि चलो गांधी जी से बात करता हूँ। तो वो गए, गांधी जी को बहुत रिक्वेस्ट करा हेल्प करने के लिए। अब उसके बाद क्या हो पता है, गांधी जी ने कहा कि अभी तो मैं बहुत बिज़ी हूँ, मैं आपको दूसरे शहर में मिलता हूँ। और जहाँ जहाँ भी गांधी जी जाते थे ना, वहाँ वहाँ शुक्ला उनके पीछे जाता था। तो इसी डिटर्मिनेशन को देखते हुए गांधी जी उनकी मदद करने के लिए तैयार हो गए। फिर गांधी जी और शुक्ला दोनों मिलके पटना गए। सबसे पहले आपको याद रखना है, पहले वो लोग कहाँ गए, पटना। तो वो लोग सबसे पहले गए थे पटना। वहाँ पर वो लोग किसके घर गए, राजेंद्र प्रसाद के घर गए थे। और राजेंद्र प्रसाद एक लॉयर थे। बाद में आपको पता होगा कि राजेंद्र प्रसाद ही हमारे भारत के पहले राष्ट्रपति बने थे, यानी कि प्रेसिडेंट बने थे। तो गांधी जी और शुक्ला मिलकर कहाँ गए, राजेंद्र प्रसाद के घर पे गए। बट एक्चुअली में राजेंद्र प्रसाद घर पे थे ही नहीं। कुछ दिनों के बाद गांधी जी कहाँ गए, मुजफ्फरपुर गए। मुजफ्फरपुर वो क्यों गए पता है, और पता लगाने के लिए कि एक्चुअली में क्या हो रहा है, और अच्छे से पता लगाने के लिए गांधी जी मुजफ्फरपुर गए। वहाँ वो एक प्रोफेसर के साथ रहे। उसके बाद गांधी जी और बहुत सारे लॉयर्स ने मिलकर अपना ये प्रोटेस्ट शुरू कर दिया, यानी कि किसानों के हक के लिए लड़ना इन सब ने शुरू कर दिया। Gandhiji's arrival and his mission spread like wildfire. Many lawyers and farmer groups came in large number to support him. Lawyers realized the mistake of charging high fee from peasants. Gandhiji believed in increasing the confidence of poor peasants. Gandhiji was stopped by the police superintendent's messenger.
And ordered to return to town. He also received official notice to leave the town. Thousands of peasants came to support Gandhi. Judge allowed Gandhiji to remain at liberty. So, अब गांधी जी आए हुए हैं बहुत पीजेंट्स की मदद करने के लिए, यानी कि किसानों की मदद करने के लिए। ये बात एकदम आग की तरह हर जगह फैल गई। तो बहुत सारे लॉयर्स, बहुत सारे फार्मर्स सामने आए उनको मदद करने के लिए। एंड जो लॉयर्स थे उन्हें भी अपनी गलती का एहसास हुआ, मतलब जो वकील थे उन्हें भी गलती का रियलाइज़ हुआ कि यार हम क्यों इतना ज़्यादा पैसा लेते थे गरीब किसानों से कोई भी केस लड़ने के लिए। गांधी जी का तो एक ही मोटिव था और वो मोटिव ये था कि इन गरीब किसानों का कॉन्फिडेंस बढ़े, क्योंकि जब उनका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा तभी वो लड़ाई कर पाएंगे और जीत हासिल कर पाएंगे। गांधी जी को रोकने के लिए बहुत चाल चले गए, बहुत मतलब बहुत चाल चले गए। एक पुलिस सुपरिटेंडेंट का मैसेंजर था, उसने तो गांधी जी को ऑर्डर दे दिया कि तुम ये शहर छोड़कर चले जाओ। बाद में गांधी जी को एक ऑफिशियल नोटिस भी मिला शहर छोड़ने का, लेकिन गांधी जी ने इन सब पर ध्यान नहीं दिया। लेकिन वो जो नोटिस था वो ऑफिशियल था, यानी कि सरकार के द्वारा भेजा गया था, इसीलिए महात्मा गांधी को कोर्ट में घसीटा गया। लेकिन बहुत सारे पीजेंट्स आए उनको सपोर्ट करने के लिए, जिसकी वजह से जज ने गांधी जी को छोड़ दिया। He managed to get justice after a year-long battle for the peasants. Finally, Britishers were agreed to return money back to peasants. Gandhiji also made arrangement for the education, health, hygiene for the families of poor peasants. Gandhiji taught them a big lesson. So, एक साल की कड़ी मेहनत के बाद सभी किसानों को इंसाफ मिला। फाइनली ब्रिटिशर्स तैयार हो गए पैसे वापस देने के लिए और उन्होंने पैसे वापस भी दे दिए सभी किसानों को, जिनसे भी कंपेंसेशन लिया गया था धोखे से, उन सभी को पैसे वापस मिल गए। इतना ही नहीं, गांधी जी ने देखा कि यार यहाँ की कंडीशन कितनी ज़्यादा ख़राब है, ना एजुकेशन है, ना लोगों की हेल्थ अच्छी है, ना साफ़ सफाई अच्छी है। इसीलिए उन्होंने इन सब का अरेंजमेंट भी वहाँ पर अच्छे से किया। अपने वाइफ को बुलाया, अपने बेटे को बुलाया और उन सब ने मिलकर वहाँ पर काम किया। लेकिन देखिए, भले ही गांधी जी यहाँ पर किसानों के हक के लिए लड़ रहे थे, तो भी वो हमेशा अपने आश्रम के बारे में सोचते रहते थे। वो हमेशा सोचते रहते थे कि वहाँ पर आश्रम में क्या चल रहा होगा, इसलिए वो हमेशा आश्रम से अकाउंट मंगवाते थे, अकाउंट देखते थे कि वहाँ पर कैसा पैसा का लेन देन चल रहा है।
उसके अलावा वहाँ पर साफ़ सफाई रहती है कि नहीं, ये सब भी वो हमेशा पूछते रहते थे। गांधी जी ने सभी को एक बहुत बड़ा पाठ सिखाया। किस किस को? पीजेंट्स को भी, यानी कि फार्मर्स को भी इन्होंने बहुत बड़ा लेसन सिखाया कि सेल्फ कॉन्फिडेंस से तुम कुछ भी हासिल कर सकते हो। और ब्रिटिशर्स को तो इन्होंने और भी बहुत बड़ा सबक सिखा दिया। हालांकि ये जो चंपारण मूवमेंट था ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित हुआ और कहीं ना कहीं इसकी वजह से भी हमें आगे जाकर सफलता मिली, यानी कि आज़ादी मिली। यहीं पर ख़त्म होता है हमारा ये chapter number five Indigo. Thanks for watching this video till end. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर दीजिए एंड येस, फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाती रहती हूँ। मैं मिलूंगी आपसे एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।